प्रणाम नमस्तेक मोहर मिठला की चन में आप सभी का स्वागत है तो आज देखिए हम क्या बना रहे हैं आज हम बना रहे हैं बथुआ का साग और चावल इसके साथ तो साग हम बनाएंगे दो तरीका से एक सुखा साग और एक मार वाला साग बनाएंगे तो देखिए अगर आप लोग आ गए हैं मोहर मिठला चैनल पे तो आप सभी पहले चैनल पे आ गए हैं तो सब्सक्राइब करें चैनल को शेयर करें और कमेंट भी जरूर करें कि आपको कैसा लगा मेरा वीडियो तो अब बतुआ का साग मेरा वजैसे कि देख रहे हैं ये इस तो भी सखरणैं Pat say the secondesser यह देख रहे हैं आपलोग यह इसको थो ड़ाने में टारिए कर लिए है तो इसको उपर से तोर लेंगे नीचे का ये थोड़ा करक रहता है जैसे सक्त है ये वला तो इसको फेक देंगे ये साग में जाता है नो तो उतना अच्छा नहीं लगता है साग तो इसको हटा लेंगे और जो सौप्ट बला रहेगा इस तरह का पतलासा उपर से उसका इस्तिमाल हम करेंगे देखिए अभी म इतना उस मेरा किसारी का कुछ नहीं था शाग निकला है तो अभी सो कांट लेते हैं तो ये देखिए इतना ही साग जितना मेरे हाथ में है खषारी का इतना ही मेरा अच्छा साग निकला है तो अभी आप लोग नहीं खरी दियेगा खषारी का साग क्योंकि मार्केट में भी ऐसा ही मिल रहा है तो थोड़ा मोटा मोटा ही है क्योंकि हमको उतना मिहिन काटना नहीं आता है साग जैसे तैसे हम अपना काट लेते हैं अब यह हम ले लिए हैं बखवारा साग इसको अब काट रहे हैं जैसे तैसे हम काट लेते हैं उतना अच्छा तो मेरा साग काटने का होनर जो होता है वह हम में नहीं है तो देखिए साग को जैसे तैसे काट लिया है अब इसको हम बनाने के लिए जा रहे हैं धोके पहले इसको धोएंगे अच्छा से आप लोग बने रहिए, देखते रहिए, कैसे मेरा साग आज बनने वाला है, ठंडी की मौसम में साग बहुत अच्छा लगता है खाने में, कोई भी साग हो, ठंडी में साग खाना चाहिए सबको, खेल दी होता है साग, फाइदे मन भी, कीचन में, अब साग को अच्छा से दो लेंगे पहले, उसके बाद आगे क्या करना है वह आप से खुदी खाते रहेंगे, तो देखिए साग को अच्छे से साग कर लिया है दो के, तब इसको कुकर में डाल रही हूं, कुकर में बनाऊ, तो कुकर में सारा साग डाल दिया हमने अब इसमें डालना है हमको नमक स्वाज की हिसाब से जितना नमक लगेगा तो साग हमारा कम था थोड़ा सा मतलब ज्यादा साग नहीं है तो इसमें हिसाब से हम नमक डाल रहे हैं जितना स्वाद के अनुछार लगेगा उतना ही और अब इसमें डाल लेते हैं हिसाब से पानी ताकि अच्छा से गल जाएगा थो भूझीस क्षोटा किलास एक ट्रपानी डाल दिया है तब गैस हम ने आन कड़ दिया है कोकर कुछ डाल दिया है इसको बद कर knocking है बंद करने के बाद इसको अच्छा संचारपा सिटी लगाएंगे तो देखिए भात बनने के लिए हमें पानी भी एकसा डाल दिया था तो अब ये पानी गरम सकता तो इसमें चावल लगा देखें हैं क्योंकि आज ऐसे बना रहे हैं चावल इसका मार निकालेंगे इसलिए तो हम चावल आज पसा के बनाने वाले हैं साग भी बन गया है अब इसको बंद कर देते हैं सीटी लगा है इसको आज खुलने देते हैं तब तक चावल भी बन जाएगा तो अब देखिए कुकर को खोल देते हैं साग को देख लेते हैं पका की नहीं यह हो गया है पूरा तरह से तो देखिए जैसे की दिखाये थे कि सागा पक गया है इसको हम दाल गुटने वाला है यह हम लोग इसे दल गुटनी बोलते हैं इसको अच्छा से मिला लगे ताकि पुरा मिक्स हो जाए अच्छा से तो इसको इतना कर लाए थी जब यह अच्छी से मिल चुका है देखिए तो हमने गैस पे करा ही डाल दिया है अब साका छोंका तयार कर लेते हैं अच्छा से तो देखिए आप लोग तेल गरम हो चुका है अब हम इसमें थोड़ा सा जमाइर और थोड़ा सा मंगरेला डाल रहे हैं थोड़ा सा ही अब इस मिर्ची और लेश में बोने पास आतीं तो देखिए चाबल भी अब हो गया है भास अब इसको पसा लगा अब इसमें पुराना चाबल है इसका मारी इस लिखना पतला रहा है अब इसमें शाग डाल देते हैं इसमें तो देखिए अब इसमें पतला रहे है अब इसमें पलड़ा है इसमें शुद्गाइज़ा ने पूषा अब इसमें इसका बढ़ा है पहले कुकर में साग लगा हुआ था तो इसमें हम डाले हैं अपने हिसाब से जितना हमको पतला रखना है इसको ज्यादा पतला में ही करना है मेडियम में ही पतला करना है तो देखिए यह प्याद हो गया है इसको बंग कर देते हैं अपना प्लेटिंग आपको दिकाते हैं कि कैसा लगता है खाने में तो बहुत ही जाला नमक आपको नहीं डाले हैं जितना हम उबालते वक्त डाल दिये थे उतना ही डाले हैं तो देखिए प्लेट हमने ले लिया है अब इसमें खाना लगा रहे हैं तो आप लोगों ने देखा कि कैसे कैसे हमने बनाया है आज भात और साग मार वाली तो अगर आप लोग पूरा वीडियो देख लिए हैं चैनल को लैक करें सब्सक्रायब करें और वीडियो को कोशिस करें कि पूरा का पूरा देखें कैसे हमारे किचन में मोंहन मितला किचन में कैसे बनता है क्या बनता है और पसंदा также सेयर भी करें तो आज का खाना हमारा रेडी है अब हम लोग जा रहा है खाने के लिए देख लीजे आप लोग